Dead Silence 2007 को डिसलाइक या लाइक करते हैं। तो इस फ़िल्म की कहानी में जो मेरा करेक्टर होगा, वो है Mary Shaw का। मैं एक puppet शो यानी कि पुतले का शो दिखाया करती थी। कहानी के शुरू में हम एक कपल को देखते हैं, जिनमें से हस्बैंड का नाम Jamie था। तभी उनके घर के दरवाजे की बेल बजती है। जब Jamie जाकर देखता है तो बाहर एक बहुत बड़ा बॉक्स पड़ा था। Jamie उसे अंदर ले आया था। जब वो बॉक्स को खोलते हैं तो उसमें एक डॉल puppet पुतला निकलता है। एक ऐसा पुतला कि आदमी शो करता हुआ खुद बोलता है, पर होंठ नहीं लाता, होंठ वो puppet के हिलवाता है। इसीलिए उस शो को देखने वालों को ऐसा लगता था कि सब कुछ puppet बोल रहा है। अब Jamie की वाइफ ने जब उस puppet को देखा तो वो बहुत खुश हुई। Jamie तो बाहर खाना लेने चला गया था और उसकी वाइफ अब घर पर अकेली थी। वो उस puppet को बेड पर लिटाती है, पर उसका बैलेंस खराब हो रहा था, इसीलिए वो उसे बेड पर लिटाकर तकिया लेने चली गई थी। मगर जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो वो puppet उसकी तरफ़ देख रहा था। हालाँकि उसने उस puppet पुतले को जब लिटाया था तो उसका मुँह दूसरी तरफ़ था, मगर फिर भी Jamie की वाइफ इस बात को सीरियस नहीं लेती। वो सफ़ेद रंग का कपड़ा निकालकर उस puppet पुतले पर देकर उस कमरे से चली गई थी। इसके बाद जब वो अपने कमरे में गई तो तभी उसे एहसास होता है जैसे कमरे में puppet के अलावा भी कोई है। रेडियो में से अजीब अजीब आवाज़ें आ रही थी। घड़ी की टिक टिक भी बंद हो जाती है। साथ ही गैस पर जो केटल पड़ी थी जिसमें चाय बन रही थी, उसकी आवाज़ भी बंद हो गई थी। तभी Jamie की वाइफ को किसी बच्चे के हंसने की आवाज़ आती है। जब वो उस कमरे में जाती है जहाँ पर उसने puppet रखा हुआ था, जैसे ही वो उसका कपड़ा हटाती है, वो सफ़ेद चादर उस पर लिपट गई थी। किसी काली ताकत ने Jamie की वाइफ को उठाकर दरवाजे के पास फेंक दिया और जब वो भागने की कोशिश कर रही थी, तभी उसे एहसास होता है कि उसके पीछे कोई है, कोई अनजान ताकत उसके पाँव कमरे में खींच लेती है। हम सिर्फ़ Jamie की वाइफ की चीख ही सुन पाते हैं। Jamie भी घर अब वापस आ गया था। वो अपनी वाइफ को आवाज़ें लगाता है तो वो उसे बताती है कि मैं अंदर कमरे में हूँ। वो जब कमरे के दरवाजे के पास जाता है जहाँ पर खून ही खून था, वो अपनी वाइफ को फिर से आवाज़ लगाता है कि तुम कहाँ हो। फिर उसे अपनी वाइफ की यही आवाज़ आती है कि मैं अंदर हूँ। अब जब वो उस कमरे में जाता है तो वो सफ़ेद कपड़े को उठाता है जो उसकी वाइफ ने puppet पर डाला था। वहाँ पर उसकी वाइफ की लाश थी जिसकी ज़ुबान तक कटी हुई थी। पुलिस भी आकर Jamie को गिरफ़्तार करके ले जाती है क्योंकि उन्हें शक था कि उसने अपनी वाइफ को मार दिया। मगर खैर पुलिस को उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला था, इसीलिए Jamie को पुलिस छोड़ देती है। वो अपनी वाइफ की मौत की वजह से बहुत परेशान था, इसीलिए अब वो उसी बॉक्स की छानबीन करता है जिसमें puppet था। तो उसे एक नाम लिखा हुआ मिलता है जो था Mary Shaw, जो कि मैं हूँ। और यहाँ से शुरू होती है मेरी कहानी। Jamie ने जब मेरे बारे में पढ़ा तो उसे पता चला कि मैं उसके hometown, उसके शहर में ही रहती हूँ, इसीलिए वो जल्दी से मेरे बारे में पता करने अपने डैड के घर आ गया। जब वो वहाँ पर पहुँचता है तो एक बहुत ही खूबसूरत लड़की दरवाज़ा खोलती है जिसने Jamie को अपने बारे में बताया कि वो उसके डैड की दूसरी बीवी है। वो अपना नाम एला बताती है।
दरअसल जिमी को इस बारे में कुछ भी नहीं पता था, क्योंकि वो अपने डैड से कभी बात ही नहीं करता था। अंदर जाकर जिमी ने जब अपने डैड को देखा तो वो व्हील चेयर पर बैठे हुए थे। इस बारे में भी जिमी को कुछ नहीं पता था। उसके डैड ने उसे बताया कि मुझे कुछ वक्त पहले हार्ट अटैक आया था, लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ और अब तो मैं गुस्सा भी नहीं करता। तुम मेरे साथ यहाँ पर रह सकते हो। जिमी यहाँ पर अपने डैड से मेरे बारे में पूछता है तो उसके डैड ने उसे जवाब दिया, तुम जानकर क्या करोगे, ये सब पुरानी बातें हैं, भूल जाओ इन सब के बारे में। रात को जब जिमी सो रहा था तो उसके सामने मेरा puppet आकर बैठ गया। मैंने उसे आवाज लगाई। जब उसने मेरे puppet की तरफ देखा तो उसकी आंखें हिल रही थी और बहुत ही खौफनाक चेहरा उसके सामने आ गया, जो कि जाहिर है मेरा था। जिमी बेचारा डर गया और कमरे की लाइट जला देता है। फिर जब उसने देखा तो वहाँ से मैं जा चुकी थी। अगले दिन जिमी अपनी वाइफ के फ्यूनरल के लिए कब्रिस्तान जाता है। जब वो वापस आ रहा था तो रास्ते में उसने एक बूढ़ी औरत को देखा। जब वो उसके पास जाने लगा तो वो बूढ़ी औरत उसके सामने आ गई। वो बताती है, तुम्हारी वाइफ को Mary Shaw ने मार दिया, यानी कि वो मेरे बारे में बता रही थी। जिमी सुनकर कहता है, क्या? किसने मार दिया? उस औरत ने मुझे खत्म करने का तरीका भी जिमी को बताया कि अगर वो मुझे खत्म करना चाहता है तो उसे मेरे puppet को दफनाना होगा। तभी वहाँ पर उस औरत का हस्बैंड आ गया, जो कि उसी कब्रिस्तान में काम किया करता था। उसे वापस अपने साथ ले जाता है। Jamie ने घर जाकर मेरे puppet को देखा। वो मेरे बच्चे यानी कि मेरे puppet को लेकर कब्रिस्तान गया, जहाँ पर उसने एक कब्र देखी। उसने उस कब्र को खोला और मेरे puppet को दफना दिया। जब वो वापस जाने लगा तो उसे महसूस हुआ कि उसके आसपास जैसे कोई है। उसने गाड़ी से उतरकर जब देखा तो उधर कोई भी नहीं था। मैं तो बस उसे डरा रही थी। खैर, वो मेरे puppet को दफना कर घर वापस आ गया। जब वो आकर नहा रहा था तो उसने देखा मेरा puppet उसके सामने बैठा था, जिसे देखकर बेचारा जिमी डर गया। पर उस puppet को मैं नहीं वहाँ पर लाई थी, उसे तो एक पुलिस ऑफिसर लाया था जो जिमी के वाइफ के केस की छानबीन कर रहा था। उसने जिमी को बताया कि मुझे लगता है कि ये पुतला तुम्हारी वाइफ के केस में हमारी मदद कर सकता है, क्योंकि जब तुम्हारी वाइफ का खून हुआ तो सिर्फ यही तुम्हारे घर पर मौजूद था, लेकिन तुमने इसे क्यों दफना दिया? जिमी बताता है कि मैंने इसे इसलिए दफनाया कि ये Mary Shaw का puppet है। यहाँ पर बताता है जिमी मेरी कहानी कि सुना है Mary Shaw को उसके puppet के साथ दफनाया गया था। उसकी आत्मा आज भी इस दुनिया में है। जब भी वो किसी को नजर आती है जो उसे देखकर डर गया चिल्लाता है, वो उसकी जुबान तक काट देती है। जिस रात मेरी वाइफ का खून हुआ उस दिन इस puppet को किसी ने हमारे घर पर भेजा था, तो आपको पता चल गया होगा कि Mary Shaw कितनी खतरनाक है। वो पुलिस ऑफिसर खैर मेरे puppet को उठाता है और जिमी के पास से चला गया था, मगर फिर भी जिमी ने दोबारा मेरे puppet को पुलिस ऑफिसर से ले लिया और दोबारा मेरे puppet को दफनाने कब्रिस्तान चला गया। वहाँ पर जाकर वो उस औरत से भी मिला जिसने इसे मेरे बारे में बताया था। तभी वहाँ पर उस औरत का हस्बैंड आ जाता है और जिमी को अपने साथ ले गया। उसने भी जिमी को मेरे बारे में सारी कहानी बताई। तो हुआ यूँ था कि कुछ वक्त पहले उनके शहर में एक बहुत ही शानदार थिएटर खोला गया, जहाँ पर Mary Shaw यानी कि मैं puppet शो किया करती थी। एक दिन जब मैं शो कर रही थी तो वहाँ पर एक बच्चे ने मुझ पर इल्जाम लगाया कि जो puppet मेरा बोलता है वो मैं खुद बोलती हूँ, मेरा puppet पुतला नकली है।
जिस पर मुझे बहुत गुस्सा आया। हालाँकि मैंने उस बात को मज़ाक में उड़ा दिया, पर कुछ दिन के बाद वो बच्चा गायब हो गया और कहीं पर भी नहीं मिला। उस बच्चे की फैमिली ने समझा कि उसे मैंने मार दिया, पर ऐसा नहीं था। लेकिन फिर भी उस बच्चे की फैमिली ने मुझे पकड़ लिया। उस आदमी ने मेरे बारे में जिमी को ये भी बताया कि मैंने मरने से पहले वसीयत की थी कि जो मैंने 101 पुतले बनाए थे, उसे मेरे साथ ही दफना दिया जाए। वो ये भी बताता है कि मैं भी एक puppet बनना चाहती थी और मेरे जिस्म को मरने के बाद ऐसा ही बना दिया गया। मेरी सारी कहानी जानने के बाद जिमी तो वहाँ से चला गया था, पर मेरे puppet को वहीं पर छोड़ जाता है। कुछ देर के बाद उस बूढ़े आदमी को आवाज़ आई, जिसके घर पर जिमी मेरा puppet छोड़कर गया था। उसकी बीवी मेरे puppet से बातें कर रही थी। वो भागकर puppet के पास आया और उसे अपने साथ ले जाता है और ये कहता है कि मैं इसे असली जगह पर छोड़ कर आऊँगा। अब जब वो मेरे puppet को दफनाने जा ही रहा था, वो नीचे बेसमेंट में जाता है, जहाँ पर मेरा puppet उसकी तरफ़ ही देख रहा था। कुछ देर के बाद मेरी आत्मा भी उसके सामने आ गई। वो आदमी बेचारा देखकर चिल्लाया मुझे और जो भी चिल्लाएगा उसके साथ बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। मैंने उसकी ज़ुबान खींचकर उसे भी मार दिया, क्योंकि इसने जिमी को मेरे बारे में बताकर अच्छा नहीं किया था। उधर दूसरी तरफ़ जिमी उसी थिएटर में पहुँच जाता है, जहाँ पर मैं शो किया करती थी। वो पूरी तरह से वीरान था, क्योंकि मेरे बाद वहाँ पर किसी ने शो ही नहीं किया। वहाँ जाकर हर जिमी को मेरे बारे में और बातें पता चली कि जो बच्चा गायब हुआ था, जिसने मेरा मज़ाक बनाया था, वो कोई और नहीं बल्कि जिमी के दादा का भाई था। ये सब जानने के बाद जिमी दोबारा से अपने डैड के पास गया और उनसे पूछा कि सच क्या है। अब यहाँ पर जिमी को उसके डैड ने मेरे बारे में बताया कि जब तुम्हारे दादा के भाई गायब हुए तो हमारी फैमिली ने Mary Shaw को पकड़ लिया और उसको चिल्लाने पर मजबूर किया, उसकी ज़ुबान तक को काट दिया, जिसके बाद उसकी आत्मा वापस आई। उसने हमारी सारी फैमिली को मार दिया। वो जिसको भी मारती थी उसकी ज़ुबान तक काट दिया करती थी। इसीलिए मैंने तुम्हें खुद से दूर कर दिया ताकि तुम इस श्राप से बच सको। और जब उसने तुम्हारी बीवी को मारा तो मैं जान गया कि कोई भी इस श्राप से नहीं बच सकता। Jamie यहाँ पर अपने डैड से कहता है कि मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा, पर उसकी ये सबसे बड़ी भूल थी। अब Jamie जब अपने डैड के घर से जा ही रहा था तो उसके पास पुलिस ऑफिसर आता है, जो उसे बता रहा था कि Mary Shaw यानी कि मेरी कब्र के पास जितने भी पपेट्स को दफनाया गया था, वो सब निकाल दिए गए हैं। उस पुलिस ऑफिसर का शक Jamie पर था, इसीलिए वो उसे पकड़ने आया था। जब वो Jamie को वहाँ से ले जा रहा था, तभी यहाँ पर Jamie की सौतेली मॉम, जिसका नाम मिला था, जिसको हमने कहानी के शुरू में देखा था, वो Jamie को फ़ोन पकड़ाती है कि तुम्हारा फ़ोन आया है। फ़ोन पर वही बूढ़ा आदमी था जिसको कुछ देर पहले मैं मार कर आई थी, पर वो मरा नहीं था, वो अभी भी ज़िंदा था। शायद उसकी आखिरी साँसें चल रही थी। वो Jamie को बता रहा था कि अगर तुम पुलिस के सामने खुद को बेगुनाह साबित करना चाहते हो कि तुमने अपनी वाइफ का खून नहीं किया, तो तुम्हें उसी थिएटर में जाना होगा जहाँ पर Mary Shaw यानी कि मैं शो किया करती थी। अब Jamie जल्दी से वहाँ पर जाता है, पर पुलिस ऑफिसर भी उसके पीछे आ गया था। थोड़ा सा आगे जाकर उन दोनों को एहसास हुआ कि उनके अलावा भी यहाँ पर कोई मौजूद है। जब उन्होंने अंदर जाकर देखा तो वहाँ पर मेरे सारे पपेट्स थे जिनको मैं कब्रिस्तान से निकाल कर लाई थी। जी हाँ, उन पपेट्स को मैं लाई थी। मैंने उन्हें बहुत ही खूबसूरत तरीके से शोकेश में रख दिया था। तभी उन्होंने Jamie के दादाजी के भाई को भी देख लिया, जिसको मैंने आज से सत्तर साल पहले अगवा करके पुतला बनाकर यहाँ पर रखा हुआ था। मैं ही थी, उस बच्चे को मैंने ही पकड़ा था जिसने मेरा मजाक बनाया था। तभी वहाँ पर जिमी को एक कुर्सी की आवाज आई। उसने देखा उस कुर्सी पर बहुत ही बड़ा puppet पुतला बैठा था, उसमें मेरी आत्मा थी। जिमी समझ गया था। वो मुझसे पूछता है कि तुमने मेरी वाइफ को क्यों मारा मैरिशा? मैंने उसे बताया कि तुम्हारी वाइफ माँ बनने वाली थी, इसीलिए मैंने उसे मार दिया क्योंकि तुम अपने खानदान के आखिरी आदमी हो। मैं तुम्हारे सारे खानदान को खत्म कर दूंगी। इतने में पुलिस ऑफिसर ने उस puppet मेरे पुतले पर गोली चला दी, जिसके जरिए मैं जिमी से बात कर रही थी। तभी मैं गायब हो गई। मेरे जितने भी पपेट्स थे सब जिंदा हो गए। जिमी के हाथ में जो लालटेन थी उसने मेरे पपेट्स पर गिरा दी, जिससे वो सभी जलकर खत्म हो गए। अब वो दोनों निकलना चाहते थे, पर इतने में पुलिस ऑफिसर का पाँव फिसल जाता है और उसकी गलती से चीख निकल गई थी। फिर जो भी चिल्लाता है वो मुझसे बच कहाँ पाता है। पुलिस ऑफिसर की जुबान को काट कर मैंने उसे मार दिया। जिमी बचकर जाना चाहता था। वो जानता था कि मैं हमेशा puppet के रूप में जिंदा रहती हूँ। उसने यहाँ पर मेरे सारे पपेट्स को तो खत्म कर दिया था, पर मेरा एक puppet अभी भी जिंदा था जो उस बूढ़े आदमी के घर पर था, जिसने कॉल करके भी बताया था कि उसे थिएटर जाना चाहिए। अब जिमी जब उस बूढ़े आदमी के घर जाता है तो उसे पता चलता है कि उसकी मौत हो गई है। उसकी बीवी ने उसे बताया कि जो puppet के बारे में तुम बात कर रहे हो उसको तो तुम्हारे डैड लेकर गए। जिमी ये बात सुनकर हैरान हो गया था। वो कहता है मेरे डैड ऐसे कैसे आ सकते हैं, वो तो ठीक तरह से चल भी नहीं पाते। जिमी वापस अब अपने घर आ गया था। वो आकर देखता है कि हर तरफ अंधेरा था। उसे वो puppet मिल गया जो मेरा आखिरी puppet था। जिमी उसे उठा लेता है। तभी मेरी आत्मा भी वहाँ पर आ गई जो कि एक puppet के रूप में थी। इससे पहले मैं जिमी पर हमला करती, उसने मेरे puppet को आग में फेंक दिया और फौरन से मेरी आत्मा वहाँ से गायब हो गई। जिमी अपने डैड के पास जाता है जहाँ पर उसे उनकी लाश मिलती है। दरअसल जिमी के डैड को तो मैंने बहुत ही पहले मार दिया था, वो तो सिर्फ उसके डैड की लाश थी जो उससे बातें कर रही थी, वो भी एक तरीके से कि सिर्फ जिमी के डैड के होंठ हिलते थे और आवाज उसकी सौतेली मॉम की थी जिनका नाम मिला था। यहाँ पर जिमी को सारी गेम समझ आ गई। जब उसकी सौतेली मॉम ने उसे फोन दिया तो फोन पर तो कोई था ही नहीं, बल्कि वो खुद बिना होंठ हिलाए बूढ़े आदमी की आवाज निकाल रही थी, जैसे उसने जिमी के डैड की आवाज को निकाला था। दरअसल जिमी की सौतेली मॉम मैं ही थी, यानी मैरिशा। मैंने मरने से पहले जो अपना आखिरी puppet बनाया था वो इतना अच्छा शानदार था, बिल्कुल इंसान जैसा, और वो puppet इलाका ही था जिसको जिमी अपनी सौतेली मॉम समझ रहा था। अगले ही पल मैंने जिमी पर अपने असली रूप में आकर उस पर हमला कर दिया। वो मुझे देखकर डर गया और बहुत जोर से चिल्लाने लगा। फिर मैंने वो किया जो मैं करती थी, मैंने उसकी जुबान काटकर उसे मार दिया। अब उन सब लोगों की तस्वीरें दिखाई जाती हैं जिनको मैंने मारा था, अपना बदला लिया था, सबको मैंने पुतला बना दिया था। मैरी शाह अपना बदला जरूर पूरा करती है। और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।